हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल competitiveguider में। Competitiveguider चैनल के माध्यम से कक्षा दसवीं के संस्कृत पुस्तक पीयूषम का यहाँ पे सभी चैप्टर का प्रश्न सीरीज कराया जा रहा है। तो आप लोग चैनल पे नए हैं तो कक्षा दसवीं के सभी वीडियो का अपडेट पाने के लिए चैनल को subscribe कर ले, ताकि कक्षा दसवीं के कोई भी सब्जेक्ट का वीडियो अपलोड किया जाए तो आप लोगों के पास इस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे और आप अच्छे से उसका प्रिपरेशन कर सकें। तो चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं भारतीय संस्कारा जो एक निबंध है, उसके सभी प्रश्नों का हल यानी सभी प्रश्नों का उत्तर हिंदी और संस्कृत दोनों अर्थों में आपको सबसे पहले संस्कृत और उसके बाद हिंदी अर्थ करके और उसके बाद प्रश्नों का उत्तर समझाया जाएगा। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और किसी तरह की कोई भी क्वेरी रहती है या किसी भी सब्जेक्ट को लेकर आपको कोई परेशानी हो रही है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट अवश्य करें, जिसको हम लोग पढ़ के आपके सुझाव को और आपके जो भी समस्या हो रही है उसको सोल्यूशन देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में हम लोग जो देखेंगे वह भारतीय संस्कारा के जो षष्ठ पाठ है, छठा पाठ है, उसके महत्वपूर्ण आंसरों को, महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का आंसर देखेंगे। देखिए तो यहाँ से पहला क्वेश्चन आपको मौखिक का दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि एक पदेन उत्तरम वदत, यानी एक पद में उत्तर आपको बोलने हैं, लेकिन यहाँ पे आपको लिखने होंगे। क क्वेश्चन में कहा संस्कारा कति संति, संस्कार कितने हैं, तो इसका जो सही जवाब होगा षोडश यानी सोलह। जन्म जन्मतः पूर्व कति संस्कारा भवन्ति, जन्म से पूर्व कितने संस्कार हैं, तो इसका जो सही जवाब होगा त्रय मतलब तीन। अगला क्वेश्चन कि शैशवे कति संस्कारा भवन्ति, शैशवा कौन से संस्कार, शैशवे संस्कार में कितने संस्कार आते हैं या होते हैं, तो इसका सही जवाब षट हो जाएगा, यानी षट मतलब, षट मतलब आप समझ रहे हैं ना, षट मतलब छह, ध्यान रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षरारंभ की दृशा संस्कारा, अक्षरारंभ कौन से संस्कार के अंतर्गत आता है, तो अक्षरा जो आरंभ आता है वह शिक्षा संस्कार के अंतर्गत आता है। गृहस्थ जीवन से एक संस्कार कह, गृहस्थ जीवन में एक संस्कार कौन है, तो आप देख सकते हो जिसको हम लोग विवाह संस्कार कहते हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा विवाह संस्कार। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़िए। तो <clears throat> अगला प्रश्न में कहा है जो लिखित है, कहता है एक पदेन उत्तरानी लिखत, एक पद में आपको उत्तर लिखने हैं। कहता है भारतीय संस्कृति परिचय किससे जायते, भारतीय संस्कार परिचय कि, किसको करता है, तो आप जान सकते हैं जो संस्क-, भारतीय संस्कृति है वह संस्कार को परिचय देती है। अगला है कि शैक्षणिका संस्कार कति संति, शैक्षणिक संस्कार कितने हैं, तो इसका जो सही जवाब निकल कर आएगा <clears throat> वह पांच आएगा, यानी शैक्षणिक संस्कार पांच हैं।
सप्तपदी क्रिया कस्मिन संस्कारे विद्यते। सप्तपदी जो क्रिया संस्कार है वह किसके अंतर्गत, कौन से विवाह के, कौन से विधि के अंतर्गत आते हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा विवाह, यानी विवाह संस्कार के अंतर्गत सप्तपदी क्रिया संस्कार आता है। भारतीय भारतीय दर्शनस्य महत्वपूर्ण उपादानम की, भारतीय दर्शन में महत्वपूर्ण उपादान किसकी है? तो आप देख सकते हैं ये संस्कारा की है, संस्कारा। सीमांतोन्नयनम केसु संस्कारेषु गण्यते। सीमांतोन्नयनम संस्कार किसे कहा गया या किसे जाना जाता है या गिना गया है? तो इसका सही जवाब होगा जन्म पूर्वेशु। अन्ना प्रसन्नम केसु संस्कारे गण्यते, यानी भोजन ग्रहण या अन्न का जो दाना खिलाया जाता है या अन्न का जो विधि है वह कौन से संस्कार के अंतर्गत गिने जाते हैं? तो ये शैशवेशु यानी शैशवे संस्कार के अंतर्गत। गुरु गृहे शिष्या कान पलायन अध्ययनम करोति। गुरु शिष्य गुरु शिष्य के गुरु शिष्य के घर किस चीज का पालन करता है या किस चीज का पालन करके अध्ययन करता है? तो यह शिक्षा नियमान यानी शिक्षा के नियम को पालन करता है। अगला क्वेश्चन है पूर्ण वाक्यन उत्तरानि लिखत। पूर्ण वाक्य में आपको उत्तर लिखने हैं। कहता संस्कारा मानवस्य कुत्र कुत्र योगदानम कुर्वन्ति। संस्कार मानव को कहाँ कहाँ किस किस जगह पे योगदान करता है? तो देखिए यहाँ से कहता है संस्कारा मानवस्य परिमार्जने दोषा दोषापनयने गुणाधाने च योगदानम कुर्वन्ति, यानी संस्कार मानव को परिमार्जन, दोष और उनके गुण के बता गुण और उसके योगदान के बारे में बताते हैं या योगदान देते हैं। शैक्षणिक संस्कारेषु के के संस्कार प्रकल्पिता। शैक्षणिक संस्कार के अंतर्गत कौन कौन से संस्कार आते हैं या बताए गए हैं? तो देखिए यहाँ से शैक्षणिक संस्कारेषु अक्षरारंभ उपनयनम, फिर उसके बाद वेदारंभ के शांत समावर्तनम पंच संस्कार प्रकल्पिता, यानी शैक्षणिक संस्कार के अंतर्गत अक्षरारंभ आता है, उपनयनम आता है, वेद, वेदों का आरंभ होता है, के शांत होता है, और इस तरह से इसके कुल संस्कारों की जो संख्या है वह पांच है। अगला क्वेश्चन का है ग में कि शैशव संस्कारेषु के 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 संस्कार संप्रभन्ते, यानी शैशव संस्कार के अंतर्गत कौन कौन से संस्कार संपन्न होते हैं? तो देखिए यहाँ से कहा शैशव संस्कार में जात कर्म यानी जात का यहाँ पे बता दिया जाता कौन से जाति का होगा, नामकरण यानी नाम बता दिया जाता कौन से नाम होगा, नामकरण किया जाता है, <clears throat> निष्क्रमण किया जाता है, अन्नप्रश्नम किया जाता है, चूड़ा कर्म, कर्णवेद और ऐसा करके कुल कुल षड संस्कार संपन्न भते, यानी कुल ऐसे करके षड संप्रकार बताए गए हैं।
अगला घ में कहता है कि विवाह संस्कार कानि मुख्यानि कार्याणि भवन्ति। विवाह संस्कार के अंतर्गत कौन कौन से मुख्य कार्य होते हैं? तो देखिए यहाँ पे कहा गया है कि विवाह संस्कारे सबसे पहले वाग्दानम, मंडप निर्माणम, वधु गृहे वरपक्ष वरपक्षस्य स्वागतम, वर वधुयो परस्परम निरीक्षणम, कन्यादानम, अग्नि स्थापनम, पाणिग्रहणम, लाजा लाजा होम, सप्तपदी, सिंदूरदानम, अनेकानि मुख्यानि कार्याणि भवन्ति। यानी ये सभी यानी विवाह संस्कार में वाग्दान, मंडप निर्माण, वधु गृह वधु गृह यानी लड़की के पक्ष, लड़की पक्ष वाले लड़कों पक्ष वाले का स्वागत करते हैं, कन्यादान होता है, सप्तपदी होता है मतलब सात फेरे लिए जाते हैं, सिंदूरदान होता है, अग्नि स्थापनम होता है। तो ये सभी कार्य मुख्य रूप से विवाह संस्कार के अंतर्गत होते हैं। तथा अंत्येष्टि संस्कार कदा संपदते, यानी अंत का जो संस्कार है वह कौन सा है? तो अंत्येष्टि संस्कार में कब होता है? यहाँ पूछा गया कि अंत्येष्टि संस्कार कब होता है या कब संपन्न होता है। तो अंत्येष्टि संस्कार जो है वह मरणोपरांत संपदते, यानी मरने के बाद अंत्येष्टि संस्कार होता है। अगला कहा पुष् पुष्पवन संस्कार कदा क्रियते, पुष्पवन संस्कार में क्या होता है या कब होता है? पुष्पवन संस्कार जन्मता पूर्वम क्रियते, जो पुष्पवनम संस्कार है यह जन्म से पहले होता है। पूरा शिष्य वेदारंभ कुत्र करोति अस्म, यानी शिष्य वेद का आरंभ कहाँ करता है? तो गुरु गृह एवं शिष्य वेदारंभ करोति अस्म, गुरु के घर पर शिष्य वेद का आरंभ शुरू कर देता है। थर्ड क्वेश्चन में कहा गया है कि अधोलिखितम उदाहरणम ध्याने पठत तत् प्रदत्त पदय खाली जगह कृत्वा खाली जगह करोति या कुर्वन्ति प्रयोग पूर्व कंच एक वाक्यम रचयत। यानी नीचे लिखे गए उदाहरण के अनुसार आपको पढ़ने हैं और उसमें तत्प्रदत्त और कृत्वा डॉट डॉट करोति और कुर्वन्ति प्रयोग करके वाक्य की रचना करना है। जैसे यहाँ पे दिया गया अग्नि स्थापनम, तो अग्नि स्थापना में क्या कहा, कहा गया कि जना अग्नि स्थापनम कृत्वा विवाह कुर्वन्ति। देख सकते हैं आप लोग, इसका बनाया गया पूरे सेंटेंस को। अक्षर लेखनम में कहा गया कि बालक अक्षर लेखनम कृत्वा अध्ययनम करोति, यहाँ से इसका बनाया गया अक्षर लेखनम का। उसके बाद पानी ग्रहणम का बनाया गया कि वर पानी ग्रहणम कृत्वा लज्जा होम कृत करोति। अगला है निरीक्षणम, वर वधुम निरीक्षणम कृत्वा विवाह करोति, यानी वर वधु को निरीक्षण करके विवाह करते हैं।
गोदानम, ब्रह्मचारी गोदानम कृत्वा के शांत करोति। उपनयनम शिष्य, देख सकते हैं, शिष्य उपनयनम कृत्वा अध्ययनम करोति। वाग्दानम, जना वाग्दानम कृत्वा विवाह कुर्वन्ति। तो ये सभी आपको देखने हैं, वीडियो पॉज कर करके आप इसका नोट भी कर सकते हो आंसर को। अधोलिखित स्तंभ द्वाय प्रदत्त पदानाम समुचित विलोम पदय सहमेलनम कृत्वा लिखता, यानी नीचे लिखे जो शब्द हैं उनको आपको क्या करने हैं, आपको मैच करवाने हैं, तो ध्यान रखेंगे। यहाँ से हम आपको मैच करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पे आपको बताया गया है वह प्रयोजनम, क्या बताया गया है, प्रयोजनम। और प्रयोजनम को आपको इसमें देखना है तो प्रयोजन का क्या हो जाएगा, निष्प्रयोजनम। प्रसन्नता का क्या हो जाएगा, अप्रसन्नता, ध्यान रखेंगे अप्रसन्नता। संस्कारा का क्या हो जाएगा, संस्कारा का क्या हो जाएगा, कुसंस्कारा। अपनयनम का क्या हो जाएगा, अपनयनम का आन आननयनम, ध्यान रखेंगे आननयनम। फिर उसके बाद अस्मर्ते के क्या हो जाएगा, विस्मर्ते, ध्यान रखेंगे। वरिष्ठा नाम का क्या हो जाएगा, कनिष्ठा नाम, ध्यान रखने आपको वरिष्ठा नाम का कनिष्ठा नाम। गुणाधानम का क्या हो जाएगा, गुणापनयनम। तो ये सभी आपको इस तरह से मिलाने थे, तो आप इसको मिला लेंगे। चलिए पांचवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और आज का यह आखिरी प्रश्न भी है। पांचवा प्रश्न में कहता है कि निम्नांकित प्रकृति प्रत्यानाम योगम कृत्वा पदानि प्रदर्श्यत, यानी नीचे जो लिखे पद हैं उनको उनको में प्रकृति प्रत्यय बताना है और साथ में उसका अर्थ भी लिखना है। तो क्या कहा गया है कि परिमृज परि जोड़ मृज जोड़ निंच जोड़ ल्यूट, तो इससे जो शब्द बनेगा या जो पद बनेगा वह परिमार्जनम परिमार्जनम बनेगा, ध्यान रखेंगे। उसके बाद शिशु जोड़ अन, शिशु जोड़ अन से जो बनेगा वह शैशव बनेगा। प्र जोड़ अस प्लस ल्यूट बराबर क्या बनेगा, प्रश्नम बनेगा। अगला जो आपको घ में देखने को मिलेगा वह क्या मिलेगा, लिख जोड़ ल्यूट, लिख जोड़ ल्यूट में क्या बनेगा, लेखनम। क्रम जोड़ सत्री, देख सकते हैं आप लोग, क्रम जोड़ सत्री से क्या बनेगा, क्रमशः। तो आज हम लोगों का सीरीज यहीं समाप्त होता है और किसी भी तरह के आप लोगों को वीडियो का या किसी भी तरह के और भी चैप्टर से रिलेटेड आप लोगों को वीडियो चाहिए या आंसर सीरीज चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले समय। चैनल पे नए तो चैनल को लाइक करके जाएं, सब्सक्राइब करके जाएं और शेयर कर कर जाएं, ताकि इसी तरह का वीडियो का अपडेट आप लोगों और आपके दोस्त के भी पास पहुंचते रहे। Thanks for watching, take care, bye bye. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।